क्लास 10 के सभी बच्चों का पोट्री पार्ट लेशन टू साम आफ दे लाइफ साम आफ लाइफ में बहुत बहुत श्वागत है आईए बच्चों देखते हैं पोट्री पार्ट लेशन टू जिसका सीर्षक है साम आफ लाइफ जिसको हिंदी में हम कहते हैं जीवन का इस्तुतिगान अब यह जानना होगा जीवन का इस्तुतिगान किस प्रकार के जीवन का गान होता है इसके राइटर है H.W. Longfellow क्योंकि एक्जाम में आपके पूछा जाता है Who is the writer of this? पोयम इस तरह से कुश्यन आता है इसलिए आप राइटर का नाम और इस्पेलिंग भी लेशन का आप अच्छी तरह सीखेंगे H.W. Longfellow जिनका जन्म होग था 1807 और मृतूर 1882 इनका पूरा नाम थोड़ा देख लिए The full name of Longfellow was Henry Wartsworth Longfellow उनका पूरा नाम था He was an American poet वह America के कवी थे He was very famous in the world वह संसार में बहुत पुश्चित थे आईए देखते है Central idea of the poem इसको दो लाइन देखना बहुत जरूरी है यहां से देखते है Second paragraph को यहां writer कहता है Life is not an imputed dream जीवन मातर एक सपन नहीं है फिर है क्या life Life is real Life यथार्थ है It is serious reality It is a serious reality वास्तों में क्या कहता है writer यह गंभीर है यहां जीवन एक गंभीर विशे है Death is not its ultimate object for soul is immortal Death is not its ultimate object for soul is immortal आत्मा अजरमर है Death किसकी है निश्चित सरीर की निश्चित है आगे कहता है sorrow or joy is not its period in way or aim इसका aim क्यों दुख अत्वस्च उठाना नहीं है यह जीवन का जो aim है वो sorrow और जुख नहीं प्राप्त करना है अर्थाद दुख और सुख नहीं प्राप्त करना है बलकि कुछ और है क्या है our main duty is in life is to work hard हमारे जीवन का जो main duty है मुख करतब है क्या है work hard cutting sum करना है and progress day by day और दिन प्रदिन प्रोग्रिस करना है अर्थाद विकास करना है in this short and temporary camp of life यह एक camp है जीवन का पढ़ाव है यह short or temporary है कब जीवन गुजर जाय हाथ से कुछ भरोसा नहीं यह temporary है we should face the circumstances of life as hero circumstances माने परिस्थितियों का face मतलब सामना hero माने नायक की तरह हमें परिस्थितियों का सामना नायक की भानत करना चाहिए जैसे आप लोग picture देखते हैं पिक्चर माने क्या करता है शारी कटनेयों को सामना करते वे अंत में विजय को प्राप्त करता है उसी प्रकार से हमें भी अपने जीवन में अनेक अनेक जो भी problems create होती है जो भी समस्यां आती है उनको डट करके मुकाबला करना चाहिए सामना करना चाहिए and not be driving this way or that way by them like helpless cattle helpless cattle मतलब आशाहाय cattle माने पश्चु जानवर की भानती हमको driving नहीं करना चाहिए मतलब पलान नहीं करना चाहिए हमें अपने जीवन से इधर उधर एक helpless cattle की तरह आसा है जानवर की तरह भागना नहीं चाहिए कुछ लोग घबडा जाते हैं जरासा भी दुखा तक तुम घबडा जाते हैं और जरासा खुशी मिलती है तो आनन से जूमने जूमने लगते हैं फिर भूल जाते हैं कि दुनिया में सुक के अस्थान पर दुख भी मिल सकता है तो ऐसा नहीं करना चाहिए आगे देखें वी सूट गीब अप idealness यहां लाइन दिया idealness मतलब आलश्पन हमें आलश्पन का त्याग कर देना चाहिए और कठिन स्रम करना चाहिए तो अचीव सक्सेस सक्सेस माने सफलता अचीव माने प्राप्त करना सफलता प्राप्त करने के लिए आफ्टर सक्सेस माने एक के बाद यानि एक के सफलता के बाद दूसरी सफलता को अचीव करने के लिए हमें कठिन स्रम करना चाहिए और idealness का आलस का त्याग कर देना चाहिए We should learn a labor hard and wait for the result We should learn to labor हमें केवल क्या सिखना है We should learn to labor केवल labor करना, श्रम करना हमें सिखना चाहिए and wait for the result और paradigm का इंदजार करना चाहिए लिएसे रिस्रीमत भागोत में कर्म करते रिफल की ख्षामत करिए ऐसी भाउना के साथ अपने आलस का त्याग करके अपने जीवन पत पर एक सफलता के बाद दूसरी सफलता के लिए हमें कठिन स्रम करना चाहिए तब ही जीवन का इस्तुतिगान होगा Psalm of the life लेशन का नाम है जिसका आर्थ होता है जीवन का इस्तुतिगान और ऐसे ही जीवन का इस्तुतिगान करते हैं लोग जिनका जीवन कुछ करके बहतर करके इस देश के लिए समाज के लिए बहतर करने के लिए होता है उन्ही का इस्तुतिगान होता है तो देखने का प्रयास करते हैं फॉस्ट इस्टेंजा लाइफ इस रियल रियल का अतातपर क्या होता है एक्चुल यथार्थ यह नि जीवन क्या है यथार्थ है सही है ऐसा मतमालिय कि जीवन सही नहीं है यथार्थ नहीं है यथार्त आप देख रहे हैं अपने जीवन में क्या क्या कुछ होने वाला है लाइफ is earnest अरनेस्ट अतात्पर होता गंभीर और सच्ची sincere जिसे कहते हैं जीवन यथार्त है जीवन गंभीर सत्य है यह जीवन एक सत्य है और जीवन यथार्त है and the grave is not its goal the grave is not its goal गोल कार्था होता है the aim of life is not only to enjoy its pleasures and die but something else यहनी कहने का तात्पर है जीवन का लक्ष उद्देश केवल आनंद लेना और मर जाना नहीं है अप इत कुछ और भी है ग्रेव मतलब कबर होता है लेकिन हम मिर्त्व को प्राप्त करने कर्थ में है यहनी जीवन यथार्त है life is real life is our nest जीवन गंभीर है and the grave is not its goal और जीवन का लक्ष केवल शुक उठाते हुए आनंद प्राप्त करते हुए मिर्त्व को प्राप्त कर जाना ही नहीं है कि कुछ लोग कहते है रिडम करता घरतम पिवे तरिड करो करज करो घी पी करके आनंद मना करके मर जाओ ऐसा नहीं होना चाहिए आगे दिया है dust दाव आर्ट dust दाव आर्ट दाव आर्ड का तात पर दाव मतलब तुम होता है और आर्ड का तात पर आर से यानि तुम हो क्या हो dust दाव आर्ट दाव आर्ट दाव रिड़नेस्ट dust माने धूल होता है रिड़नेस्ट माने लोट जाना यहां कहने क्या तात पर है मिट्टी से इंसान पैदा होता है और कहा मिलता है मिट्टी में ही जाके मिल जाता है यहां कहने को अब फिर्स देख लिजे जीवन सत्य है जीवन गंभीर है जीवन का लग्चस सुक उठाते हुए अर्थात आनंद पूर्वक बिताते हुए मृत्त को प्राप्त करना नहीं है तुम मिट्टी के पुतले हो यह नहीं वी आर सबकी बात कर रहा है तुम मिट्टी क के बारे में कहा गया है आत्मा के बारे में नहीं कहा गया है यह नहीं शरीर मिट्टी की बनी मिट्टी मिल जाएगी लेकिन आत्मा तो अजर मर है यह सदय शनातन है न यह पैदा होती है न कभी मरती है तो बच्चों अर्थ कैसे लिखेंगा अर्थों कैसे समझें जरा फिर जाना, ही नहीं है. परंतु, इसका उद्धिस कुछ और है क्या. ऐहां, मिटी के बने हो और बने हो तुम मिटी के बने पुतले और मिटी में ही मिल जाना है. यह सरीर के लिए कहा गया है. इसको जोड़ना पड़ेगा आपको क्योंकि उसके लिए कोई word नहीं आया है लेकिन यहां last line clear करता है is not spoken of the soul लेकिन आत्मा के बारे में ऐसा नहीं कहा गया है अर्थाद मिट्टी के तुम पुतले हो मिट्टी मिल जाना या बाद शरीर के लिए है लेकिन आत्मा के लिए नहीं है second first four line finish होती है आपकी second four line देखिए आप लोग not enjoyment and not sorrow not enjoyment and not sorrow enjoyment माने आनंद शारो माने grief, दुख, पीडा not enjoyment and not sorrow is our destined end our way destined end our way का तात्पर क्या होता है जीवन का पूरु निर्धारित लक्ष अथवा उद्देश जीवन का पूरु निर्धारित लक्ष अथवा उद्देश but to act the each tomorrow, act माने क्रिया करना, each माने प्रतेक तुमारो माने आने वाले दिन के लिए क्यों? finds us further, finds माने प्राप करना further माने आगे than today माने बजाए आज के अब इसको पूरा अर्था आप लोग समझेए जीवन का या पूरु निर्धारित लक्ष अथवा उद्देश नहीं है दूसरी लाइन से is our destined in our way जीवन का पूरु निर्धारित लक्ष अथवा उद्देश यह नहीं है, क्या है? not enjoyment and not sorrow अब इसको पूरा देखें समझवाएगा कि हम आनंद उठाएं और कश्ट सहन करें मर जाएं यानि जीवन का पूरु निर्धारित लक्ष या उद्देश यह नहीं है कि हम जीवन प्राप्त करें आनंद उठाएं और एक दिन मर जाएं बलकि फिर क्या है? जीवन का उदेश सतत परिस्तरम करते रहना है But act यहां act तात पर होता सतत परिस्तरम के छेत्र में कारे करना But to add the east tomorrow प्रतेक आने वाले दिन के लिए यहनी प्रतेक आने वाले समय के लिए हमें क्या करना है कौठिन स्रम करना है यहनी जीवन का पूरु निर्धारित लक्षाउद देश आनन्द उठाना का स्थान और मर जाना नहीं बलकि आने वाले प्रतेक समय के लिए परिस्तरम करते रहना है क्यों हमें सतत प्रगति करते रहना चाहिए तीसरी लाइन में In the world's broad field of battle In the world's broad of battle In the Bible's of life Be not like dumb driving cattle Be a hero in the stripe देखे But to act the east tomorrow But the act east tomorrow यहनी प्रतेक आने वाले दिन के लिए मुझे क्रिया करना चाहिए Find further than today मतलब इससे बेतर जीवन के लिए अब आगे देखते हैं In the world's broad field of battle In the world's In the world's broad field of battle इस जीवन के सांसारिक छेत्र में यह कैसा है Battle field है युद्ध का छेत्र है क्योंकि सक्स्पीर में ने भी लिखा है This word is like stage Where every man must come and play his part यह जीवन क्या है यह का रंगमंज के समान है यहां लेख कहता है In the world's broad field of battle Broad माने होता विशाल Field of battle मतलब होता युद्धस्थर Life is full of struggle and difficulties यह जीवन हमारा के दुख और संख से भरा है In the爷house of life In the爷house of life अतातपर है जीवन का पड़ा In the爷house of life मने जीवन का पड़ा और drive माने होता भागना Dumb माने होता गुंगा Kitchen माने होता जानवर Hero माने होता नायक Hero माने नायक और stripe माने होता कठिन आई अब पूरा देखे, जीवन अस्थाई तथा च्छाणिक है, in the words brought filled up to get lit, in the vives of life, जीवन कैसा है, जीवन अस्थाई च्छाणिक है, जीवन संघर्षना कठनायों से भरा पड़ा है, in the words brought up to get lit, in the vives of life, आता हमें उनसे पीछे नहीं अटना चाहिए, बलकि जीवन रूपी ये दुख अपने करदब के साथ निर्वा करना चाहिए, मनुस को संसार में यहां कैटिल के ताथ पर सारे जानवाट से भेंड़ था, बकरियों की भात नहीं रहना चाहिए, और उसे अपने परिस्थितियों से बिचलित नहीं होना चाहिए, जीवन और उसकी कठनायों का सामन करना चाहिए इन दे वर्ड फिर देख लिए थवड़ा घुमा के दिया है मतलब जीवन के इस विशाल युद्शेत्र में कहने के मतलब जीवन के इस पड़ा अपर हमें क्या करना है यह भेंड बकरियों के तरह अपना जीवन नहीं गुजारना चाहिए बलकि क्या करना चाहिए बिए हीरो एक हीरो बनकर के नायक बनकर के इस टाइब बने कटनाईओं को सामना करना चाहिए यहनी हमें गुञें बहरे भेंड बकरियों के तरह अपना जीवन जीवन जीने के बजाए इस जीवन रूपी छेत्र में क्या करना है गर्स करते रहना चाहिए और एक नायक की भाहती क्या करना चाहिए उस्सा के साथ अब कट्मयाओं को सामना करना चाहिए है कि नहीं इस तरह से अंतिम आपका पारग्राफ आता है अंतिम लाइन आती है let us then be up and doing, let us then up, let us then be up and doing, with a heart for any faith, still achieving, still perceiving, learn to labor and to wait Let us then be up and doing देखे Be up and doing का तात्पर होताल लंगर बांद कर लड़ते रहने के तैयारी के बात यहां युद्ध छेत्र में एक नायकी बाद कहा न Be up and doing का तात्पर है लंगर बांद कर लड़ने के लिए तैयार होना चाहिए यहनी जीवन के इस युद्ध छेत्र मेंगर हम आए हैं तो जैसे एक सिपाही लंगर बांद करके तंबू बांद करके सीमा पर डटा रहता है तयार रहता है with heart of any fate with heart of any fate with heart मतलब होता दिर्णता पूरवक मतलब पूरे मन से पूरे दिल से पूरे दिमाग से दिर्णता पूरवक और फिर क्या कहता है आगे still achieving still pursuing इसका अर्थ होता है जीवन का लक्ष अपने लक्षी की प्राप्ट के लिए कठोर परिश्रम करना हमें सदयो सतत प्रगत करते रहना चाहिए still achieving still pursuing यानि हमें जीवन के पत पर सदयव प्रकत करते रहना चाहिए अगला दिया है learn to labor learn माने सीखो labor माने कठीन स्रम के साथ कोई चीज क्या कहता है नवयूकों को धायरवान तथा गोर परिश्रमी होना चाहिए नवयूकों को प्रेड़ा दे रहा है learn to labor and to wait learn to labor and to wait नवयूकों को धायरवान तथा गोर परिश्रमी होना चाहिए उन्हें तात पातकालित पारश्रमिक की चिंता नहीं करनी चाहिए, यानि उनको चिंतित नहीं करना चाहिए, चिंतित नहीं रहना चाहिए, कि इनको नवयूकों को प्रिड़त करते वे कभी कहता है इसमें, लेटस देन भी अप अंडूइंग, आओ, कहता है लेटस, यहनी जैसे लेटस प्ले, आओ खेले, लेटस रीट, चलो पढ़े, आओ पढ़े, लेटस मूब फारवड, चलो आगे बढ़े, तहां लेटस का तत्पर अप पढ़े होगे लेट का प्रियोग, कहता है, हे नवयुकों, तुम्हें धायरवांत था घोर परिश्रमी होना चाहिए, धन्रवाद,